Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज फिर हम रिलायंस फ्यूचर ग्रुप और अमेजॉन जो डील से रिलेटेड न्यूज़ आई है, ठीक है, काफ़ी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आते हुए देखने को मिल रही। मतलब बस अमेजॉन के पास एक ही चारा बचा है, उस चारा को भी अगर वो डिस्कोस कर देते हैं तो यहाँ पर फिर क्लीन चीट मिल जाएगी दोस्तों। इस डील को कंटिन्यू रखने में अमेज़ॉन और एक प्रकार से अगर बोलें तो फ्यूचर ग्रुप और रिलायंस की डील को, ठीक है, यहाँ पर प्रॉपर तरीके से यहाँ पर मूवमेंट हो सकता है, ठीक है। तो क्या न्यूज़ है उसको प्रॉपर तरीके से कवर करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit guru channel पे अगर आप नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को लाइक करिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox और Angel broking का लिंक दिया है, जाइए फटाफट से demat account open करिए और हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दिया, उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते हैं सबसे पहले रिलायंस का आज का परफॉर्मेंस। आप अगर देखेंगे तो आज रिलायंस में देखिए साढ़े चार परसेंट का मूवमेंट देखने को मिला। मतलब ये एक न्यूज़ है ना, एक प्रकार से देखी जाना तो फ्यूचर ग्रुप के लिए और रिलायंस ग्रुप के लिए काफ़ी तगड़ी देखने को मिल रही है, ठीक है। तो आज आप देखेंगे तो करीबन हमें साढ़े चार परसेंट तक का मूवमेंट यहाँ पर रिलायंस के अंदर देखने को मिला। लगभग नब्बे पॉइंट की क्लोजिंग के साथ यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो करीबन दो हज़ार इकसठ रुपये पे क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज देखेंगे उन्नीस सौ चौहत्तर रुपये तीस पैसे, ओपन हुआ था स्टॉक उन्नीस सौ अस्सी रुपये, मतलब गैप अप ओपनिंग लिया था। हाई देख सकते हो दो हज़ार चौंसठ, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ से स्टॉक में काफ़ी शानदार मूवमेंट देखने को मिला। और अगर लो देखेंगे तो उन्नीस सौ बहत्तर रुपये का देखने को मिल रहा है। उसी बीच अगर हम देखते हैं कि स्टॉक का वॉल्यूम कि आज की डेट में आप देख सकते हो लगभग एक करोड़ छियानवे लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम हमें देखने को मिला। बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो, ये तो आप लोग बहुत पुराने समय से देखते आ रहे हो। हर डील से जो भी न्यूज़ आती है वो हम आप लोगों को अपडेट करते हैं दोस्तों, ठीक है। और यहीं पर अगर आप देखते हैं आज की डिलीवरी पैटर्न तो आप देख सकते हो दोस्तों लगभग तीस दशमलव सैंतालीस परसेंट का स्टेक डिलीवरी पे, पैटर्न में देखने को मिल रहा है। क्वांटिटी में देखेंगे तो लगभग उनसाठ लाख क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवरी उठते हुए देखने को मिली। मतलब इस तेजी के पीछे दोस्तों वो एक ही अमेजोन के पास जो रास्ता बचा है, ठीक है, वो भी ब्लॉक हो सकता है अमेजोन के लिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अपन आप देख लेते हो जो न्यूज़ आई है उसको। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ब्लूमबर्ग के साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लेके आया हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा है, Amazon move इस Supreme Court in future future Reliance deal disturb, मतलब ठीक है, मतलब अमेजोन मूव किया है किसके तरफ, सुप्रीम कोर्ट के तरफ, किसके तहत, फ्यूचर ग्रुप और रिलायंस ग्रुप की जो डील चल रही है उसको डिस्टर्ब करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर टाइम फ्रेम आप देख सकते हो। नीचे अगर मैं बात करता हूँ डिटेल्स में तो आप देख सकते हो ये तो एक नॉर्मल सी चीज़ है, बस ये है कि e commerce major Amazon has move the Supreme Court in the bid to block Future Group deal. आप लोगों को पता है कि जो डील चल रही है लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ की, सबसे पहली बात यह है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ हाई कोर्ट की, तो हाई कोर्ट ने भी क्या दोस्तों सिंगल जज वाली ने पहले रोक लगा दी थी इस डील पे, मतलब रोक मतलब एक प्रकार से ब्लॉक कर दी थी, जो प्रोसेस चल रही थी डील की उसको रोक दी थी इसने, ठीक है, एक सिंगल जज वाली जो हाई कोर्ट थी उसने, फिर उस उसी ने मतलब सिंगल कोर्ट वाली के बाद एक दो जज वाली फिर यहाँ पर क्या हुई थी दोस्तों, हाई कोर्ट ने फिर उसको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से रेगुलर कर दी थी, मतलब रिकंटिन्यू कर दी थी, मतलब यहाँ से जो डील थी वो डबल से चालू हो गई थी। लेकिन ऑब्वियसली बात है दोस्तों ये अमेजोन को पसंद नहीं आई, क्योंकि दोस्तों अगर ये डील कंफर्म होती है तो आप लोगों को पता है कि रिटेल के बाजार में जो लगभग फ्यूचर ग्रुप के 1500 स्टोर जो देश में है वो पूरे किसके हो जाएंगे, रिलायंस के। तो रिलायंस रिटेल के बाजार में सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर वाली कंपनी बन जाएगी, मतलब रिलायंस काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस के साथ मार्केट में आ जाएगी। तो ये अमेजोन को पता नहीं आ रहा क्योंकि अमेजोन पीटते हुए देखने को मिलेगी। तो तो क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पर अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहली बात सीसीआई, ठीक है, सीसीआई ने भी फ्यूचर ग्रुप और रिलायंस के तहत में यहाँ पर क्या सुनाया दोस्तों, फैसला सुनाया, ठीक है। सेबी ने भी फ्यूचर और रिलायंस के तहत में यहाँ पर फैसला सुनाया। और यहाँ पर अगर देखें कि हाई कोर्ट, हाई कोर्ट ने भी किसके तहत में यहाँ पर मतलब फैसला सुनाया, यहाँ पर अमेजोन वो सॉरी फ्यूचर और रिलायंस के ग्रुप। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट बचा है, खाली सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का यहाँ पर इंतजार है किसको दोस्तों, यहाँ पर है रिलायंस को और फ्यूचर को। रिलायंस को तो हटा देते हैं, रिलायंस को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला डील हो रही है या नहीं हो रही, ठीक है। सबसे पहली बात तो अगर होती है तो रिलायंस, रिलायंस के लिए सबसे अच्छी बात है, नहीं होती तो फिर भी रिलायंस स्टेबल ही रहेगा, सबसे पहली बात। लेकिन फ्यूचर ग्रुप के लिए सबसे बड़ी बात हो सकती है। तो जैसे आप देख सकते हो the development comes after rest Delhi high court, मतलब दिल्ली हाई कोर्ट ने तो यहाँ पर जो थी स्टेटर क्यू, मतलब जो डील से रिलेटेड, वो तो यहाँ पर डील को डबल से रीस्टार्ट कर दिया था, ठीक है। देन उसके बाद अब अमेजोन किसके पास गया, हाई कोर्ट के पास गया है दोस्तों, ठीक है। तो जिससे क्या होने वाला है दोस्तों, यहाँ पर अब ये फैसला जो आने वाला है, इस फैसले के लिए थोड़ा सा समय दिया गया है, ठीक है। बाकी अगर देखा जाए तो इस दोनों फैसले के ऊपर अमेजोन और फ्यूचर ग्रुप की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स तो नहीं आते हुए देखने को मिला है। ये एक सोर्सेस के तहत अपने को अब ये न्यूज़ पता चल रही है कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के पास गया है अमेजोन डबल से इस डील को रोकने के लिए, क्योंकि पता है दोस्तों अमेजोन को, क्योंकि अगर ये चीज़ निकल जाती है हाथ से तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी अमेजोन के लिए। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। बाकी तो आप देख सकते हो जो भी न्यूज़ आती रहती है वो हम आप लोगों को अपडेट करते रहते हैं। खास चीज़ें यही है, बस एक सोर्सेज के द्वारा जो निकल के आई ये चीज़ें वही हम आप लोगों को अपडेट करते रहते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे अकॉर्डिंग टू सोर्स, तो ये सोर्स के द्वारा ही ये पूरी डिटेल निकल के आई है कि यहाँ पर अमेजोन एक बार फिर से ये डील को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे गया है। मतलब ये सुप्रीम कोर्ट ही बचा है दोस्तों खाली, बाकी तो सबके तरफ से यहाँ पर रिलायंस और फ्यूचर ग्रुप की डील को अप्रूवल मिल चुका है कि आप डील को कंटिन्यू रख सकते हैं। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का क्या फैसला आता है, शायद हो सकता है चौबीस या पच्चीस फरवरी तक यहाँ पर कुछ हो सके कि वहाँ उस समय तक फैसला आ जाए। तो जिसके कारण आज देख सकते हो रिलायंस में तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिला है दोस्तों। जैसे कि आप चार्ट में भी देखेंगे तो चार्ट में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवमेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो वन साइडेड मूवमेंट देखने को मिला है। और अगर बात करते हैं कि जैसे पाँच दिन में, पाँच दिन में स्टॉक में अगर आप देखेंगे तो करीबन छः सात परसेंट का मूवमेंट हुआ है। मतलब एक स्विंग ट्रेडर्स का जो इंतजार था वो तो उसने लेके निकल गया, ठीक है। वहीं एक महीने की बात करता हूँ तो एक महीने में स्टॉक काफ़ी ऊपर से नीचे आया है। छः महीने की बात करता हूँ तो छः महीने में भी आप देख सकते हो स्टॉक काफ़ी नीचे से ऊपर आया है। जो छोटे ट्रेडर्स है जो रिलायंस रिलायंस करके बेचारे ऊपर से फंसे हुए, जैसे इक्कीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ लेवल के बीच में, उनके लिए अभी यहाँ से ये तेज़ी एक राहत भरी तेज़ी देखने को मिल सकती है। क्योंकि आज तेज़ी भी स्टॉक ने दिखाई तो लगभग साढ़े चार परसेंट की। अगर कंटिन्यूसली ऐसी तेज़ी देखने को मिलती है तो हो सकता है वो कोस्ट टू कोस्ट आ जाए। बहुत सारे ट्रेडर्स क्या करेंगे, रिलायंस से सबसे पहले तो एग्जिट होंगे। तो दोस्तों उनको यही बोलना चाहूँगा कि आप लोगों ने रिलायंस में इतने दिन वेट किया है ना, तो आगे पाँच साल और कर लें, क्योंकि पाँच साल में ये अपना परफॉर्मेंस तगड़ा दिखाएगा। देखिए इसकी डील की न्यूज़ तो चलती रहेगी। अभी तो आप लोगों को पता है सऊदी अरमको की भी डील यहाँ पर चल रही है रिलायंस के साथ, वो कब डील कन्फर्म होती है वो भी अभी पता नहीं है दोस्तों, ठीक है। बाकी आप लोगों को पता है कि जो रिलायंस बोलता है वो पूरी तरीके से क्लियर भी करता है। अब टेलीकॉम सेक्टर में तो आप लोगों को पता है कि रिलायंस का कितना शानदार परफॉर्मेंस है और रिलायंस अब सबसे पहले 5G लाने का प्लान भी उसका कंप्लीट हो चुका है, बहुत जल्दी वो 5G प्लान भी मार्केट में उतार सकता है। तो इससे काफ़ी अच्छा यहाँ पर मोमेंटम देखने को मिल सकता है इस स्टॉक में। तो जो नया ट्रेडर्स अगर इसमें एंट्री लेना चाहता है इस तेज़ी को देख के तो वो डेफिनेटली ले सकता है दोस्तों, लेकिन टाइम फ्रेम आपको डेफिनेटली चार से पाँच साल का रखना पड़ेगा, तो ही ये स्टॉक अपना जोरदार तरीके से परफॉर्मेंस देगा। तो ये चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। डील की न्यूज़ जो भी आएगी वो हम आप लोगों को अपडेट करेंगे ही। अभी अमेज़न फिर से सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे गया, वहाँ से जो भी फैसला आएगा वो भी हम आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे, ठीक है। तो थोड़ी सी खुशी हमें रिलायंस में देखने को मिल रही है, ठीक है। हमारा भी पैसा लगा हुआ है दोस्तों रिलायंस में, खैर हमारा तो बहुत पुराने समय से है। आप लोगों को अगर मैं बताना चाहूँ कि पाँच साल तो आप देखेंगे तो काफ़ी नीचे मिल रहा था पाँच साल पहले, तो ऑलमोस्ट आप मान के चल सकते हो, ठीक है। यहीं इसी मूवमेंट के अकॉर्डिंग हमने स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया था। आज स्टॉक का प्राइस देख सकते हो करीबन चार डिजिट में घूम रहा है, ठीक है। तो यही अपडेट था। अब इसी अपडेट के साथ मैं इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो को क्लोज करते समय मैं यही बोलूँगा, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना। आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।